Hello everyone, welcome back. I hope आप सभी की जो एग्ज़ाम्स है वो अच्छे से जा रहे होंगे और आप स्टडी भी बेहतर तरीके से कर रहे होंगे। यहाँ पर आज की वीडियो में हम आपके class 10th की जो इंग्लिश की question bank है उसमें जो इंपॉर्टेंट पैसेजेस दिए हैं उसमें से हम पैसेज नंबर 6 को कंप्लीट करेंगे और 7 को भी इसी में कंप्लीट करेंगे। आप सभी do as directed, fill in the blanks और इसके पहले के पैसेज के वीडियो जो हमने सॉल्व किए हैं उन 7 वीडियोज़ को आप playlist में जाके देख सकते हैं चैनल पर विजिट करके, या फिर उसके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। यहाँ पर हम इस पैसेज को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इसके बाद में इसके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है एमसीक्यू टाइप के, उनके आंसर हम देखेंगे जो कि आप खुद सोल्व करेंगे। बस आप इसको सुन लीजिए और समझ लीजिए। अपने साथ अपनी question bank को लेकर बैठना ना भूलें। एन ओल्ड शेफर्ड यानी कि एक बूढ़ा गड़ी-, गडरिया, या फिर गडेरिया भी आप कह सकते हैं। तो गडरिया मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि भेड़ बकरियों को चराता हो, उसे गडरिया कहते हैं। Was playing on a flute on the marshlands outside Rome, जो कि रोम के बाहर ही कहीं दलदली स्थल, स्थल पर या स्थान पर, मार्शलैंड का मतलब है दलदली स्थान, तो रोम से बाहर कहीं दलदली स्थान पर एक जो गडरिया है बूढ़ा सा, वह बांसुरी बजा रहा था। He played so sweetly that lovely fairy came and listen to him. वह बहुत ही प्यारा यानी मधुर बजाता था, तो एक जो परी है, फेरी है, वह आती थी और सुना करती थी। Will you marry me and play to me in my castle. तो वह इससे कहती है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगे और मेरे माई कासल का मतलब होता है मेरे जो महल है वहाँ पर तुम बजाना फिर मेरे साथ, ऐसा ये इससे बोलती है। यस यस लवली लेडी, हाँ हाँ प्रिय लेडी। यहाँ पर गडरिया हाँ कर देता है क्योंकि एक परी आकर उससे ऐसा आग्रह करती है मैरी करने का यानी शादी करने का, तो वह हाँ कर देता है और बोलता है हाँ हाँ lovely lady, said the shepherd, ऐसा गडरिया कहता है। The fairy put a ring on his finger, जो परी है वह उसकी उंगली में एक रिंग डाल देती है। At once he became a handsome young man dressed in princely robes. तो जैसे ही वह उसकी उंगलियों में रिंग डालती है तो वह एक जो राज, राजा महाराजा टाइप के व्यक्ति जो कपड़े पहनते हैं वैसे ही पोशाक में वह एक जवान और हैंडसम व्यक्ति बन जाता है पहनाने के तुरंत बाद। प्रिन-, प्रिंसली रोब्स यानी राजसी वस्त्र और यंग हैंडसम यानी सुंदर नौजवान बन जाता है। But I must first go to Rome and bid farewell to my friends, he said. परंतु मुझे सबसे पहले रोम जाना होगा और अपने दोस्तों को बिड फेयरवेल यानी विदाई देनी होगी, ऐसा वह कहता है। ठीक है। The fairy gave him a golden coach with 12 white horse. तो जो परी है उसे गोल्डन बग्गी देती है या गाड़ी देती है जिसमें कि 12 वाइट यानी सफ़ेद घोड़े होते हैं, यानी सफ़ेद घोड़े वाली एक उसको गाड़ी देती है, गोल्डन यानी सोने का कोच देती है। एज ही रोड, राइड का सेकंड फॉर्म है rode, in state to Rome, वह सवार होकर जैसे ही रोम के राज्य में पहुंचता है, he meet the young queen of Italy, वह इटली की युवा जो रानी है उससे मिलता है।
यंग क्वीन यानी वहाँ की जो नौजवान युवा जो क्वीन है उससे मिलता है। Who invite him to her palace, जो कि उसे अपने महल में इनवाइट करती है, उसको आमंत्रण देती है। The shepherd saw that he had won the queen's heart, जो गडरिया वह देखता है कि उसने रानी का दिल जीत लिया है। He resolved to marry her and became the king of Italy, तो उसने सोचा या उसने संकल्प लिया कि वह इससे शादी करेगा और इटली का राजा बन जाएगा। And let the fairy go, और परी को जाने देगा। मतलब ये उसने योजना बनाई, ये ऐसा संकल्प लिया कि परी को जाने देगा और इस रानी से शादी करके वो इटली पर राज करेगा, उसका राजा बन जाएगा। So when he and the queen were alone together, इसलिए जब वह और रानी दोनों अकेले में रहते हैं, he knelt down and took her hand. Knelt down घुटनों पर झुक जाना, तो वह अपने घुटनों पर झुक जाता है और रानी का हाथ पकड़ लेता है या रानी का हाथ थाम लेता है। सेइंग मेरी मी, और थाम कर हाथ थाम कर कहता है कि मुझसे शादी करोगी। डियरेस्ट प्रिय, I will help you to govern Italy. Govern Italy मतलब इटली पर शासन करने में। तो मेरी प्रिय, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? मैं आपकी इटली पर शासन करने में मदद करूंगा, ऐसा वो कहता है। But as soon as he spoke, परंतु जितनी जल्दी यानी जैसे ही वह बोलता है, he turn into the old and rugged shepherd, वह एक बूढ़े और उबड़ खाबड़ टाइप के गडरिया में बदल जाता है, यानी जैसे पहले उसकी वेशभूषा थी वैसा ही वो बन जाता है, भिखारी टाइप का। What is this horrible beggar doing here, जब रानी देखती है कि यह जो हॉरिबल यानी भयानक सा जो भिखारी है यहाँ क्या कर रहा है, क्राइड द क्वीन, चीखती या रोती है रानी, व्हीप हिम आउट यानी इसको बाहर निकालो, ऑफ द पैलेस यानी महल से बाहर निकालो। तो चीखते हुए और रोते हुए रानी कहती है कि यह भिखारी जो कि भयानक रूप से दिखाई दे रहा है यहाँ क्या कर रहा है, इसको महल से बाहर निकालो। अब यहाँ पर हम कुछ प्रश्नों के उत्तर देखेंगे जिसके आंसर आप आसानी से दे पाएंगे। The fairy wanted to marry the shepherd because, जो परी है वह गडरिये से शादी करना चाहती थी क्योंकि he had saved her life, क्योंकि उसने उसकी जान बचाई थी। नहीं, he could play sweetly on his flute, वह अच्छे से मधुर बांसुरी बजाता था, बिल्कुल राइट है। He was very handsome, वह बहुत ही हैंडसम था। नहीं, वह तो एक भिखारी था। The shepherd loved हर, जो गडरिया है वह उससे प्यार करता नहीं, परी को तो देख नहीं पाता था, तो परी इससे प्यार करती थी और इसकी जो मधुर बांसुरी बजाता था इस पर मोहित होकर इसने इसको ऑफर दिया था। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, बाकी सभी रॉन्ग हो जाएंगे। When the fairy put a ring on his finger, जब परी उसकी फिंगर इन उंगलियों में रिंग डालती है, द शेफर्ड, शेफर्ड क्या बन जाता है? शेफर्ड उसे शादी कर लेता है? नहीं। डिसअपियर्ड यानी गायब हो जाता है? नहीं। टर्न इनटू अ स्टेचू, एक स्टेचू में या मूर्ति में बदल जाता है? बिल्कुल नहीं। चेंज इनटू अ हैंडसम यूथ, वह एक नौजवान युवक में बदल जाता है, बिल्कुल राइट। वह एक नौजवान खूबसूरत सा युवक बन जाता है जिसने कि राजसी कपड़े पहने थे। The shepherd went to the Rome in, जो शेफर्ड है वह रोम किस में जाता है, यानी रोम जाना था शेफर्ड को अपने दोस्तों को विदाई देने के लिए, ऐसा उसने कहा था फेरी से यानी परी से। तो वह किसमें जाता है? बोट में जाता है क्या? नहीं। कार्ट में यानी गाड़ी में बिल्कुल नहीं। पेलेंक्विन में जाता है, इसमें भी नहीं जाता है। कोच में जाता है, यानी एक बग्गी जो होती है जिस पर आगे घोड़े बंधे होते हैं उसमें जाता है, गोल्डन कोच में। When the shepherd reached Rome ही, जब शेफर्ड यानी गडरिया रोम पहुंचता है, मीट his friend here, वहाँ अपने दोस्तों से मिलता है, बिल्कुल नहीं मिलता है। Sought his parents permission to marry the fairy, वह अपने माता पिता से परमिशन लेने के लिए कि वह परी से शादी कराए इसलिए वह ढूंढता है, बिल्कुल नहीं। Plan to marry the queen of Italy, वह इटली की जो रानी है उससे शादी करने की उसने योजना बनाई थी, ये तो बिल्कुल राइट है। Meet the king of Italy, वह राजा से मिला था, बिल्कुल नहीं, वह तो रानी से मिला था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, the queen order the shepherd to be whipped out, जो रानी है वह ऑर्डर देती है कि इस गडरिये को बाहर निकाल लिया जाए ऑफ द पैलेस बिकॉज ही, महल से, क्योंकि वह टर्न ओल्ड एंड अगली, वह बूढ़े और कुरूप में बदल गया था, बिल्कुल सही है। Try to steal her jewel, वह उसकी ज्वेलरी चुराने की कोशिश कर रहा था, नहीं ये गलत है। रिफ्यूज टू मैरी हर, उससे शादी करने के लिए मना कर दिया, ये भी बिल्कुल गलत है। Revealed his plan to marry the fairy, वह अपनी योजना बताता है कि मैं शादी करूँगा परी से, बिल्कुल गलत। वह बूढ़े और कुरूप उबड़ खाबड़ टाइप के भिखारी में बदल जाता है, जो कि होरिबल लगता है, भयानक दिखता है। तो टर्न्ड ओल्ड एंड अगली, ये सारे आंसर आपको पैसेज में से मिल जाएंगे। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ क्या आंसर आपको कहाँ कहाँ मिलेंगे। जैसे कि होरिबल बेगर यहाँ बन जाता है तो इसको विप आउट इन बाहर निकालने का बोलता है, बोलती है मतलब रानी। इसके बाद में यहाँ पर वो अपने दोस्तों से ना मिलकर वह रानी से मिलने जाता है, तो यंग क्वीन ऑफ इटली, इस एक आंसर हमने यहाँ दिया, वह कोच में बैठ कर जाता है। इसके बाद में जब वो रिंग पहना देती है तो किस में बदल जाता है, तो वह एक हैंडसम यंग मैन में बदल जाता है। एक आंसर ये था। और वह उसे शादी करना चाहती है क्योंकि वह sweetly that a lovely fairy, मतलब अच्छी बांसुरी बजाता था। ये हमारे पांच आंसर थे जो हमें पैसेज में से मिले। अब पैसेज नंबर सेवन पर आप सभी आ जाइए। The national highways network of India measures over 7,934 kilometres as of 2010, यानी 2010 तक भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग का जो नेटवर्क है वह 70,934 किलोमीटर मापा गया था। मतलब 2010 की स्थिति में जो राष्ट्रीय राजमार्ग का जो नेटवर्क है वह इतना फैला हुआ था, इतना किलोमीटर तक हमारे पास रोड था। Including over 1000 kilometre of limited access expressway, और इसमें 1000 किलोमीटर का जो एक्सप्रेस वे है वह भी शामिल था इस 70,934 में। तो ओवरऑल यह 1000 ही हो गया लगभग 934 तो, तो आपके पास अब 71,000 किलोमीटर का जो है नेशनल हाईवे है। तो out of 71,000 kilometre of national highway, यानी 71,000 किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्ग में 15,000 plus kilometre are 4 और 6 लेन, 15,000 किलोमीटर के 4 और 6 लेन रोड है। And remaining 50,000 kilometre are 2 lane, और बचे हुए जो 50,000 किलोमीटर है उसमें 2 लेन्स हैं, यानी दो मार्ग वाले रोड हैं।
The National Highways Authority of India, यानी जो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग अथॉरिटी है इंडिया की, is the nodal agency responsible for building, upgrading and maintaining most of the national highway network. एक नोडल एजेंसी है जो कि जिम्मेदार है इन रोड को बनाने के लिए, इनका उन्नयन करने के लिए, अपग्रेड करने के लिए और उनके रखरखाव के लिए। Most of the national highways network, यानी अधिकतर जो नेशनल हाईवे नेटवर्क है उनको मेंटेन, बिल्डिंग और अपग्रेड करने का काम एन एच ए आई का है, National Highway Authority of India का। The National Highways Development Project और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना जो है is a major effort to expand and upgrade the network of highways. इसका जो मूल काम है वह है हाईवेज़ के नेटवर्क को अपग्रेड करना, उनको उन्नयन करना कि कैसे इसको अपग्रेड किया जा सकता है और कैसे इसको विस्तारित किया जा सकता है, एक्सपेंड किया जा सकता है। यह काम है एन एच डी पी का। N H A I often use a public private partnership model for highway development. जो एन एच ए आई है, National Highway Authority of India, वह निजी और पब्लिक यानी मूल रूप से जो पब्लिक और निजी पार्टनरशिप वाले मॉडल को उपयोग करती है हाईवे के विकास करने में, मेंटेनेंस करने में, रखरखाव करने में एंड टोल कलेक्शन और टोल कलेक्शन करने में। National highways constituted about 2% of all road in India, यानी नेशनल हाईवेज को यदि देखा जाए तो वह जितने भी रोड हैं इंडिया में उनका सिर्फ 2% है। मतलब हाईवे हमारे पास कितने परसेंट है ओवरऑल, जितने भी road single, 2 lane, 4 lane बने हुए हैं उसमें हाईवे, हाईवे, हाईवे में आपके 2 लेन, 4 लेन और 6 लेन आ जाते हैं। तो ये जो रोड्स है यह पूरे ओवरऑल इंडिया का सिर्फ 2% है, but carried about 40% of the total road traffic as of 2010। परंतु 40% जो ट्रैफिक है वह इन्हीं रोड के द्वारा संभाला जाता है 2010 तक की स्थिति में। The majority of existing national highways are 2 lanes, यानी अधिकतर यदि नेशनल हाईवे देखा जाए तो वह 2 लेंस का है। 1 लेन इन ईच डायरेक्शन, एक डायरेक्शन में एक रास्ता, दूसरी डायरेक्शन में दूसरा रास्ता। Though much of this is being expanded to 4 lanes, यद्यपि इनमें से अधिकतर को जो है 4 लेंस में जो है बदला जा रहा है या बदल दिया गया है। And some to 6 or 8 lanes, और कुछ को 6 या 8 लेन में बदला जा रहा है या बदल दिया गया है, आप दोनों कह सकते हैं। Some sections of the networks are toll roads, इनमें से कुछ जो भाग है वह नेटवर्क का वह टोल रोड का है, यानी कुछ जो हिस्सा या भाग है इसका वह टोल रोड का है। Over 30,000 kilometre of new highways are planned are under construction as part of N H D P as of 2011, यानी 2011 तक 30,000 किलोमीटर के नए हाईवे बनाने की जो पुरानी योजना वह एन एच डी पी के पास थी, और ये आप कह सकते हैं कि अंडर कंस्ट्रक्शन है, दोनों बात कह सकते हैं कि यह योजना इन्होंने बनाई और या फिर वो अंडर कंस्ट्रक्शन है 2011 तक 30,000 किलोमीटर तक के हाईवे बनाने की, किसके पास, एन एच डी पी के पास में। This includes over 2600 kilometre of expressway currently under construction, जिसमें कि 2600 किलोमीटर के एक्सप्रेस वे भी शामिल है जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, मतलब निर्माणाधीन है। अब हम इसके क्वेश्चन पर आ जाते हैं। What is the current measurement of expressway under construction in India. अभी हमने पढ़ा कि करंट माप क्या है, यानी आज की स्थिति की माप क्या है एक्सप्रेसवे की, जो कि कंस्ट्रक्शन में है अभी, अंडर कंस्ट्रक्शन यानी निर्माण में जारी है, निर्माणाधीन है भारत में। तो ये लिखा आपका 2600 किलोमीटर जो है ये निर्माणाधीन है अभी। What is the responsibility of the N H I? N H I national highway authority of India की जिम्मेदारी क्या है? तो बिल्डिंग, अपग्रेडिंग, मेंटेनिंग यानी बनाना, उन्नयन करना और रखरखाव करना नेशनल हाईवेज का यह इसका काम है, जो कि हमने ऊपर पढ़ा है अभी। What is the measurement of two lanes national highway of India, यानी राष्ट्रीय राजमार्ग में टू लेंस का माप कितना है? तो हमने देखा था कि 50,000 किलोमीटर जो है वह आपके 4 और 6 लेन है, वहीं 2 लेन जो है वो 50,000 किलोमीटर है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। What percentage of road in India national highway, यानी कितना परसेंट जो है रोड वह इंडिया के नेशनल हाईवे को जाता है, यानी राष्ट्रीय राजमार्ग का कितना परसेंट है पूरे रोड का। तो हमने देखा 2% रोड ही है जो कि पूरे नेशनल हाईवे के हैं ऑल ओवर इंडिया में, जबकि 40% उनसे यातायात संभाला जाता है। तो ये यातायात का नहीं पूछा कितने परसेंट रोड है इंडिया में नेशनल हाईवे का। The majority of national highway in India है, तो जो अधिकता है नेशनल हाईवे के इंडिया में 2 लेन है या 4 लेन है या 6 लेन है। तो 2 लेन आपने देखा कि 50,000 किलोमीटर बने हुए हैं, तो 2 लेन्स की मेजोरिटी है, और वैसे भी ऑप्शन यहाँ पर दे दिया गया आंसर, तो 2 लेन्स ही ज़्यादा हमारे पास 50,000 किलोमीटर तक के 2 लेन्स है, बाकी 4 लेन्स और 6 लेन्स है 71,000 किलोमीटर में से 2010 तक की स्थिति में। I hope ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि आपको डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं दोस्तों आपके 8 और 9 नंबर के पैसेज में। उसके बाद हम करेंगे आपके पिक्चर गाइडेड कंपोजिशन, क्योंकि मैं आपके नोटबुक की समरी ऑलरेडी करवा चुका हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा जो कि तैयारी कर रहे हैं। साथ में आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी।